नमस्कार गर्मियों का मौसम है क्यों न हम ओरेंज कैंडी बना लें ये सब की मन पसंद है और बहुत ही आसान भी है इसे हम रियल ओरेंजिस के साथ बनाएंगे इसके लिए हम ले रहे हैं छे ओरेंजिस जी हाँ आप देखेंगे उन्हें बाहर से साफ कर लेंगे यानि के क्लीन कर लेंगे और उसके दो टुकडे कर लेंगे इस प्रकार हम सारे ओरेंजिस को काट लेंगे काटने के बाद हम इनका जूस जो है उसे स्क्वीज कर लेंगे इस तरह का ये बहुत ही common equipment है आप देख सकते हैं बड़ी ही आसानी से इसे गोल घुमा के इसका juice निकाला जा सकता यानि के पूरा गुद्धा आप देखेंगे जो पल्प है वो सारा का सारा ही निकल आता है जब ये हो जाए सारे oranges squeeze हम कर लें तो हमें इतना सारा juice एक साथ मिल रहा है इसे हम strain कर देंग strain करके जो भी impurities होगी वो उपर ही रह जाएगी और pure juice हमें बाउल में मिल जाएगा अभी इसका जो पल्प है उसमें भी काफी juice रहेगा तो उसे भी हम छन्नी में डाल लेंगे और उसे थोड़ा सा दबा कर squeeze करके बचा कुछा juice जो है वो भी हम निकाल लेंगे इस प्रकार हमारे पास एक अच्छी मात्रा में juice तयार हो गया है अब इसे हम थोड़ा मीठा कर लेते हैं क्योंकि candy है तो वो sweet होती है यहाँ पर हमने half a kattori sugar डाली है और half a kattori रसना या tank powder जो मिलता है orange powder उसे भी हम इसमें घोल रहे हैं यह mixture तयार हो गया है थोड़ा सा हम इसे taste कर लेते हैं just to check whether the sugar is okay जी हाँ बहुत बढ़िया कुछ डालने की जरुत नहीं है और हमारी candies तयार है यानि कि उसका सिर्फ तयार हो गया है अब इसे हम molds में डाल देंगे आपके पास candy molds हो या ice cream molds हो उसमें हम pour कर देंगे और आप देखेंगे इसका color बहुत बढ़िया consistency बहुत बढ़िया और किसी प्रकार की कोई मिलावट नहीं है यानि कि हमने जरा भी इसमें पानी नहीं डाला है pure juice है और ये गर्मियों में बहुत ही ideal है अब इसे हम cover कर देते हैं उसकी stick इसके साथ और वो साथ में उपर उसके cap भी है इस प्रकार हम सारी candies जो हैं cover कर देंगे और इन्हें हम fridge में रख देंगे for 8 hours अगर आप रात के समय बना रहे हैं तो इसे overnight fridge में रख दीजे और फिर इसे हम after 8 hours चेक कर लेंगे लीजे हमने इसे fridge से निकाल दिया है आप देख रहे हैं ये काफी ठंडी है इन्हें हम थोड़ी समय के लिए ऐसे ही छोड़ के छोड़ देंगे और फिर इन्हें हलका सा हिलाएंगे यानिकि sticks को हलका सा हिलाएंगे ताकि वो अपनी position छोड़ सके जी हाँ जब हम इन्हें निकालते हैं वाव सुपब आप देखे कितनी neatly बहार आ गई हैं इसी प्रकार हम बाकी की candies भी निकाल लेंगे ये इतनी tempting लग रही है मेरा मन कर रहा है मैं इसे अभी का अभी खा जाओं लेकिन मुझे पहले अपना demo complete करना है नीजे बहुत ही सुन्दर बहुत ही सफाई से निकल रही है आसानी से निकल रही है और इसे बनाना कितना आसान है आप देख चुके हैं हमने कोई ज़्यादा मेहनत ने की है बहुत ही कम समय में सिरफ एक freezing time ज़्यादा है that's it इसे आप बनाईएगा जरूर क्योंकि कर्मियो का मौसम है और ये बच्चों की मन पसंद है बच्चों की क्या मुझे भी बहुत पसंद है उमीद है आप इसे like करेंगे और साथी साथ चैनल को subscribe करेंगे thank you